नमस्कार फाइटर समाचार में आपका स्वागत है पीशाज दो अप्रेल दोपहर बारा बजे राजस्तान की खासखाप्रिंट राजसान में पिछले 15 से 20 दिन से रुक रुक कर हो रही बारिश और उला वरिस्टी के कारण अभी तक गर्मी का एहसास नहीं हुआ है अप्रेल की शुरुआत भी हलकी ठंडक के साथ हुई है लगातार बारिश से नेकेवल टेंपरेचर केंट्रोल में है बलकि समान्य से पीचे चला गिया है जैपूर मौसम की इंदर से जारी फोर्कास्ट के मुताबिक राजस्तान में तीन अप्रेल से एक बार फिर मौसम बिगड़ेगा उत्तर भारत में एक नया वेस्टन डिस्टर्बेंस एक्टिव होगा जिसका प्रभाव राजस्तान की उतरी हिस्सों के जिलों श्रिगंगा नगर, हनुमानगर, चूरू, जुन्जनू, बीकानेर और सीकर में देखने को मिलेगा यहां तीन अप्रेल को कहीं गहीं गरज चमक के साथ, बारिश और कहीं कहीं ओले गिरने की अशंका है हरियाना के नू में अतरिक्त सतर न्यायदिश संदेप दुगल नू की कोट ने साथ ससुर वेजेट की जगन्या हत्या की महिला गीता और उसके भाई को अजिवन कारावास की सजादी है तीसरे आरोपी को सबूतों के अभाव में बरी कर दिया गया सीनियर एडवोकेट सुनिल परमार ने बताये कि 28 सितंबर 2017 को सोहना नगर में रहने वाली आरोपी महिला गीता ने चतरपूर दिल्ली निवासी अपने भाई समरजीत और पारिवारिक नौकर विकास के साथ मिलकर मकान में ही साथ ससुर और जेट के रसी से गला घोंड कर हत्या कर दी थी और शवों को गाम चंडिगर थाना रामगर राजस्तान के जंगल में एक बिटोडे में फैंक दिया गया सबी के शव मिलने के बाद राजस्तान और हरियाना पुलिस के संबंदीत थानों में दो अलग-अलग मामले दर्स किये गए जनकरे के मुताबिक गीता के पती ने पहले ही पारिवारिक कलेश के चलते आत्म हत्या कर ले थी साथ ससुर और जेट के नाम पर करोडो रुपे की संपती थी इसे हत्याने के उदेश्य से अपने भाई और नौकर के साथ मिलकर गीता ने हत्या की योज न बनाई जैपुर में दोस्तिकर एक योवती से रेप का मामला सामने आया है मिलने के बहानी बुलाकर आरोपी परीचित ने उसके साथ दुश करम किया दराधम काकर घर से गहने मंगवा कर हड़ अप लिये जैपुरा खोर थाने में 18 साल की योवती ने दर्ज रिपोर्ट में बताया कि कुछ समय पहले उसके फ्रेंड ने उसकी मुलाकात विकास सैनी से कराई थी आरोपी विकास उससे बाच्छित करने लगा बहला फुस लाकर आरोपी ने मिलने को कहा मिलने के बहाने आरोपी ने डराध हमका कर उसके साथ रेप किया डराध हमका कर आरोपी विकास 10 से 15 दिन तक उसका देश शोशन करता रहा उसने घर से सोनी का मंगर सुतर और चांदी की पाईजेब भी मंगवा कर हडप ली पोलिस ने रिपोर्ट दर्सकर जाज शुरू कर दी है मुख्यमंत्रिय शोक गहलोत ने सचिन पाईलेट को लेकर कहा कि पाईलेट कॉंग्रिस में ही है हमें उनसे कोई परिशानी नहीं है सियासी संकट के समय जरूर वो हमसे दूर हो गए थे लेकिन हमने समय रहते सरकार बचाई अमित शा, थर्मेंदर प्रधानी राजस्तान की सरकार किराने की साजिश रची थी जब राहूल गांदी कह चुके हैं कि गहलोत पाईलेट दोनों नेता कॉंग्रिस के लिए एसेट है राउल गांधी के मामले में कांग्रियस के कोट नहीं जाने के उपर कहलोत ने कहा कि उनकी लीगल टीम है जो एक्सपर्ट होती है वो देख रही है वही तैय करेगी आगे क्या करना है बीजेपी वालों को इसके बारे में हंगामा करने की जरूरत नहीं है बीजेपी के इस शड़ियंतर से देश में आख्रोश है जनता समझ रही है कि देश में क्या हो रहा है लोगत अंतर संकट में है थजियां उड़ रही है एडी सेबियाई का गलत इस्तिमाल हो रहा है लोगत ने कहा कि हम सत्या ग्रे कर रहे हैं अब फैसला जनता करेगी पंजाब के तरंतारन में बेटी की शादी को लेकर माई के वालों द्वारा सबे तयारियां मुकमल करते हुए बरात का इंतजार किया जा रहा था यह इंतजार परिशानी में तब बदल गया जब दुलह बरात लेकर पैलेस में नहीं पहुंचा इसका कारण यह था कि दुलहे की परीजन दहेज में गाड़ी की मांग करे थे जो पूरी नहीं हो सकी आखे लड़की के परीजनों द्वारा किसान संगर्श समीती के साथ मिलकर थाना सीटी तरन तार्न का घिराव करते हुए धरना दि कर लड़की के ससुर असराल सिंग को गिरफतार कर लिया लखबीर सिंग निवासी गोहलवर्ड ने बताया कि उसकी बेटी पुनित की शादी अंग्रेज सिंग निवासी पलासौर के साथ तैह हुई थे ससुराल वालों ने दहेज में गाड़ी की मांग की यह मांग हम पूर विक्रेता के साथ साइबर ठगी हो गई ठगों ने सबजी विक्रेता को चूना लगा कर 45,000 पे ठग लिये जानकारी के अनुसार पिलानी कस्बे के वार्ड नंबर 31 निवासी सुरेश कुमार से अग्याद ठगों ने 4,000 पे की फ्रूट ओर किये ठगों ने गलती से खाते मे 40,000 पे भेजने का चांसा दिया और स्क्रींश और भेज दिया पिडित ने बिना चेक किये ही 36,000 पे ठगों को भेज दिये ठग ने पिडित के बेटे से भी 55,000 पे ट्रांसफर करवा लिये धोखा दड़ी का पता चलने पर सुरेश कुमार ने मामला दर्स करवाया है सैमादोपूर जिले की बॉली कस्वे में चोरों ने दो मंदिरों सहीत तीन जगों पर चोरी की वारदात को अंचाम दिया है चोरों ने यहां से सैंकडों साल पुरानी अश्टधातू की बेश कीमती रादा कृशन की मूर्तियां चुरा ली वे सूर्य मुखी हनुमान मंदिर से नगदी वे पूजा की बर्तन पार कर लिए चोरों ने बुंदिरला मुहला के एक मकान को भी निशाना बनाते हुए लाखों की नगदी वे सेवर पार कर लिए सोचना पर ऐसे चो कुसुम लता मीना भी मैं जापते मौके पर पहुँची और खतना करम की जानकारी ली खुजारी नरेंदर दादिश ने बताया कि हनुमान मंदिर पर देर साल के अंतराल में दूसरी बाद चोरी हुई है चोरों ने मंदिर से तीन से चार हजार की नगदी पीतल के बरतन वे अन्य समान पार कर लिए वे जरजरी बागस्तित सैंखडों वर्ष पुराने पिहारी जी के मंदिर में भी चोरी हुई है यहां से अश्टधातू के निर्मित भगवान कृष्ण और आदाजी की बहु मुल्य मूर्तियां चोरों ने पार कर ली मूर्तियां सेकडों साल पुरानी थी पुलिस मामले की जांच कर रही है राजे की सबी सरकारी और प्राइविट स्कूलों का टाइम बदल दिया गया है प्ररंबिक और मादे में ख्षिक्षा निदेशालिया बीकानिर की और से प्रदेश के सबी स्कूलों के समय में बदलाव की अदेश जारी किये गए शनिवार से स्कूलों में इस अदेश की पालना शुरू की गई लेकिन स्कूलों में परिक्षाओं का दौर चलने और सुबा के समय बातावरन सर्द होने से चातरों की संख्या कम देखने को मिली कई स्कूलों में चातर देरी से भी पहुंच रहे हैं राज के विद्याले की एक प्रचार्य ने बताया कि स्कूल टाइमिंग चेंज खूने के बाद शनिवार को पहला दिन था ऐसे में देरी से पहुंचने वाले चातरों को हिदायत दी गई हैं सोंबार से सक्ति की जाएगी ताकि चातरों में पंक्शुलिटी रहे प्रदेश के सरकारी और प्राइविट स्कूलों में चल रहे एक्जाम्स के वेच शिक्षा विभाग ने सबिस्तर के स्कूलों का समय बदला है उद्यपूर में अंबा माता थानक शेतर में एक यवद का पहरण कर उसके जबरन कपड़े खुलवा कर मारपिट करने का मामला सामने आया है बदमाशों ने मारपिट करते हुए पेडित का वीडियो बनाया इतना ही नहीं पेडित कुशागर को तलवार और पिस्टल का खौफ दिखा कर डराया धमकाया वीडियो में पेडित यवथ जोड से रोते हुए मारपिट नई करने की गुहार लगाते दिख रहा है पुलिस के मताबिक मामले में तिलक नगर सेक्टर तीन निवासी कुशागर जंपावत ने रिपोर्ट दर्स करवाई है कुशागर एवेंट मैनेजमेंट में काम करता है अरोपि साहिल हुसेन ने कुशागर को फोन कर मला तलाई में काम करने की बहाने बुलाया था जब साहिल के साथ फरहान अंसारी मौईन और खादिन शेक भी था अरोपियों ने उसका मॉबाइल छीन कर जब रनकार में बिठाकर सुंसान जगा ले गए मौईन पर गर्दन पर तलवार रख कर कहा कि तुम लोगों ने हमें नीचा दिखाया तुमें मार कर बदला लेंगे फरहान ने पिस्टल दिखाकर धमकाया पर कपड़े खोलने को मजबूर किया मार पिट कर विडियो भी बनाया पुलिस का मानना है कि परादमिक रूप से मामला अपसी रंजिश का लग रहा है भरतपुर की आर्टियो विभाग के परिवेहन निर्खषक पर एक महिला ने बलातकार का रूप लगाया है महिला का कहना है कि आटियो विभाग का परिवेहन निर्खशक महिला को आगरा छोड़ने के बहाने कार में बैठाया जब महिला ने आटियो के परिवेहन निर्खशक का विरोध किया तो उसने महिला को गाली गलोज की और आस्ते में छोड़ कर फरार हो गया महिला ने मामला दर्स करवाते हुए बताया कि वह जील का बड़ा माता के दर्शन कर लोट रही थी वह आगरा जाने के लिए बस का इंतजार करे थी तब हीरादास की तरफ से एक सफेद रंखी कार आकर महिला के पास रुकी जिसमें आटियों का परिवेन रिक्षक मनोज इंदोलिया बैठा था मनोज इंदोलिया ने महिला से पूछा कि वह कहा जा रही है महिला ने बताया कि वह आगरा जा रही है तो मनोज ने कहा कि मैं भी आगरा जा रहा हूँ छोड़ देगा जिसके बाद सुनसान जगा पर कार रोग कर महिला का मूँ दबाया और उसके साथ अश्लील हरकते की अटल बंद थाना पुलिस मामले की जांच कर रही है कर रही है